तो हेलो दोस्तों, India vs Sri Lanka first T20 match, Umran Malik ने तोड़ा बुमराह का record. 155 की स्पीड से बॉल डाल श्रीलंकाई कप्तान को चौंकाया। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों umran Malik ने एक तूफानी स्पीड वाली गेंद पर दसुन सनाका को आउट किया। जिस गेंद पर उमरान ने दसुन सनाका को पेविलियन भेजा उसकी रफ्तार 155 किलोमीटर प्रति घंटे की थी। यह इस मैच की सबसे तेज गति वाली गेंद भी रही। तो दोस्तों भारत ने साल की शुरुआत जीत के साथ की है। श्रीलंका के खिलाफ पहले T20 में टीम इंडिया ने 2 रन से जीत हासिल की है। इस मैच में भारतीय गेंदबाजों का प्रदर्शन शानदार रहा है। श्रीलंका की टीम 162 रन के लक्ष्य को हासिल नहीं कर सकी और टीम इंडिया ने 2 रन से मैच अपने नाम किया। शिवम माही भारतीय टीम की जीत के हीरो रहे और अपने इंटरनेशनल डेब्यू में 4 विकेट झटके। हालांकि तूफानी गेंदबाज umran Malik ने भी कहर बरपाया और 2 विकेट झटके। मैच के बाद umran Malik का एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है। मावी ने श्रीलंकाई टीम को शुरुआत में ही बैकफुट पर धकेल दिया था। उन्होंने अपने शुरुआती 2 ओवर में ही 2 विकेट झटके थे। इसके बाद उमरान ने चरित असलंका को पेविलियन भेजा। भानुका राजपक्षा भी कुछ खास नहीं कर सके। 68 रन तक श्रीलंका ने 5 विकेट गंवा दिए थे। इसके बाद वानिंदु हसरंगा और कप्तान दासुन सनाका ने श्रीलंकाई पारी को संभाला। दोनों ने छठे विकेट के लिए 40 रन की साझेदारी निभाई। मावी ने हसरंगा को आउट किया, वहीं umran Malik ने एक तूफानी स्पीड वाली गेंद पर दसुन सनाका को आउट किया। जिस गेंद पर umran Malik ने दसुन सनाका को पेविलियन भेजा उसकी रफ्तार 155 किलोमीटर प्रति घंटे की थी। यह इस मैच की सबसे तेज गति वाली गेंद भी रही है। umran Malik की इस तेज गति की गेंद पर दसुन सनाका ने युजवेंद्र चहल को कैच थमाया। उन्होंने 27 गेंदों में 45 रन की पारी खेली। इस विकेट ने मैच का रुख पलट कर रख दिया और भारतीय टीम मैच में हावी हो गई। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।